कमर में चिनका पड़ जाना, चूक पड़ जाना या कमर की नस पे नस चढ़ जाना, ऐसे बहुत सारे नाम हैं जो आप समय समय पर अपने आसपास सुनते रहते हैं। जब कभी कमर में बहुत तेज दर्द के साथ, असह्य वेदना के साथ किसी को पीड़ा होती है तो इस तरह के नामों का प्रयोग होता है। और बहुत बार एक्सरे कराने के बाद, बहुत सारी पेन किलर खाने के बाद या कोई ट्रीटमेंट कराने के बाद भी इस पेशेंट को कोई फायदा नहीं होता। आप ऐसे की स्थिति में पेशेंट के पास कोई चारा नहीं होता, क्योंकि वो होम्योपैथी के ट्रीटमेंट के बारे में जानता नहीं, नतीजा वह टोने टोटकों की शरण में चला जाता है। दोस्तों, मैं डॉक्टर कृष्ण हरजानी आज आपको बताने जा रहा हूं कमर में चूक या चिनका पड़ जाने की वैज्ञानिक पद्धति होम्योपैथी के तहत किस तरह चिकित्सा हो सकती है, किस तरह आप बिना किसी सर्जरी के, बिना किसी इंजेक्शन लगाए या बिना कोई बहुत पैसा खर्च किए अपने ही घर में बैठे बैठे आप ठीक हो सकते हैं। न केवल ठीक हो सकते हैं, तुरंत ठीक हो सकते हैं। इसके लिए आपको महीना भर, 2 महीना, 15 दिन दवाई खाने की जरूरत नहीं है। मैक्सिमम अप टू 3 डेज आप अपने काम पर वापस लौट जाएंगे यदि आप मेरे बताए अनुसार कमर के चिनके के लिए जो मैं दवाई आपको अभी बताने जा रहा हूं, आप यदि उसको लेंगे निश्चित तौर पे आपको बहुत तेजी से आराम आएगा और दूसरे तीसरे दिन आप अपने काम पर जा चुके होंगे। तो नोट कर लीजिए, इसके लिए बहुत ही अच्छी दवाई है होम्योपैथी की, टेस्टेड ट्रीटमेंट है। सबसे पहले आप लीजिए bryonia 1 mg की 6-6 गोली के 3 डोज, ये एक ही दिन लेंगे। इसके बाद aesculus H 30 की 6-6 गोली दिन में 3 बार, इसको 3 दिन तक लेना है। arnica 30 की 4-4 गोली दिन में 3 बार लेनी है। टोटल यह 3 दिन का ट्रीटमेंट है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैंने जिन भी पेशेंट्स को दी है उनमें पहले दिन ही उनको बहुत ज्यादा आराम मिला है, दूसरे दिन लगभग 70% 80% वो ठीक हो चुके होते हैं और तीसरे दिन तो वो वापस अपने काम पर जा चुके होते हैं। बहुत सारे लोग सेकेंड डे भी काम पर चले जाते हैं। मैं आपको इस एपिसोड के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहता हूं <clears throat> कि होम्योपैथी बिल्कुल धीमी पैथी नहीं है। होम्योपैथी का ट्रीटमेंट यदि सही तरीके से सही डॉक्टर से लिया जाएगा और आप उसको बताए अनुसार लेंगे तो आप तुरंत ठीक होते हैं, सुपर फास्ट रिकवरी होती है और वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के या बिना किसी के प्रोफेशनलिज्म में फंसे कि आप ये टेस्ट कराइए वो टेस्ट कराइए, बिना किसी तकलीफ के आप इसके अंदर ठीक होंगे। आप इसको आजमा के देखिए। यदि आप 3 दिन के अंदर ठीक नहीं होते हैं तो बिल्कुल आप इस कमेंट बॉक्स में मेरे इस स्टेटमेंट को झूठा लिख दीजिएगा और मुझे जानकर पता लगना चाहिए कि आपने इसको किस तरह यूज किया और उसके क्या नतीजे आए। यदि ठीक हो तो भी बता दें ताकि बाकी लोगों को मोटिवेशन मिलेगा। आशा है आपको यह वाला एपिसोड पसंद आया होगा। यदि इसमें आपकी कोई शंका है, कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल न भूलें। जन जन तक होम्योपैथी के माध्यम से घर बैठे सरल चिकित्सा पहुंचाना इस चैनल का उद्देश्य है। यदि आप इसे ठीक समझते हैं तो आप भी अपना योगदान दे सकते हैं, जिससे कि हिंदी भाषी आम जनता इस ट्रीटमेंट का लाभ ले सके। धन्यवाद, फिर मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए। Good bye.